Hello everyone, welcome to my YouTube channel ah helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, जैसा कि आप लोग को पता है कि IGNOU का 36 कॉन्वोकेशन 3 अप्रैल को IGNOU के हेडक्वार्टर में एंड ऑल ओवर इंडिया में कंडक्ट करवाया गया। नाउ लास्ट सेशन से IGNOU की तरफ से एक फैसिलिटी स्टार्ट की गई कि जितने भी स्टूडेंट कॉन्वोकेशन के लिए रजिस्ट्रेशन करेंगे तो उनको एक Digital Degree उसी दिन जिस दिन कॉन्वोकेशन कंडक्ट करवाया जाएगा उसी दिन ही अवेलेबल करवा दिया जाएगा एंड वो लोग Digital Degree को सेम डे जिस दिन कॉन्वोकेशन हुआ उसी दिन ही डाउनलोड कर सकते हैं। क्योंकि आप लोग को पता होगा ये बात कि कॉन्वोकेशन में Original Degree तो दी जाती है लेकिन सभी स्टूडेंट को उसी दिन Original Degree नहीं मिल पाता है, क्योंकि कॉन्वोकेशन का जो वेन्यू डिसाइड होता है वहां पे उतने सारे स्टूडेंट का जगह तो होता नहीं है। स्टूडेंट हजारों के तादाद में रजिस्ट्रेशन करते हैं, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करते हैं, लेकिन जो कॉन्वोकेशन होता है वहां पे 200-300 सीट ही होता है, लेकिन बाकी अदर स्टूडेंट को डिग्री तो बाई पोस्ट भेजा जाता है एंड वो पहुंचने में उनको कम से कम one month one and half month तक लग जाता है, तब जाके उनको Original Degree मिल पाता है। लेकिन अगर वो लोग चाहें तो Original Degree उसी दिन सेम डे ही डाउनलोड कर सकते हैं और ये फैसिलिटी IGNOU ने थर्टी फिफ्थ कॉन्वोकेशन से स्टार्ट किया था। नाउ थर्टी फिफ्थ कॉन्वोकेशन में आप लोगों ने देखा होगा कि IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट पे ही डायरेक्ट लिंक दे दिया गया था, जिससे स्टूडेंट अपना Digital Degree उसी दिन डाउनलोड कर पा रहे थे। लेकिन इस बार IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट पे ऐसा कोई आई मीन लिंक तो एक्टिवेट किया नहीं गया, तो फिर Original Degree डाउनलोड कैसे करोगे? तो इस बार ऑनलाइन Digital Degree डाउनलोड करने के लिए आपको Smarth Portal पे आना पड़ेगा, यानी कि री रजिस्ट्रेशन जिस पोर्टल से आप लोग करते हो वहां से आप लोग Digital Degree को डाउनलोड कर पाओगे। कैसे करोगे उसके बारे में मैं आप लोग को बता दे रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। और अगर आप ah Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि IGNOU के रिलेटेड हर एक एक ट्रस्टेड इन्फॉर्मेशन आप लोग को यहीं पे देखने को मिलेगी। नाउ यहाँ पे आप लोग को सबसे पहले तो री रजिस्ट्रेशन का पोर्टल पे आना होगा, इस तरीके से ओपन होगा। यहाँ पे I have read and understood, इसके ऊपर क्लिक करना, प्रोसीड फॉर री रजिस्ट्रेशन इसके ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पे Smarth Portal पे आ जाओगे। इसका डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यहाँ पे जो भी स्टूडेंट को अभी डिग्री मिला होगा तो उन्होंने तो ऑलरेडी Smarth Portal पे रजिस्ट्रेशन किया होगा। अगर आपने बाई चांस नहीं किया हुआ है तो न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करके पहले रजिस्ट्रेशन कर लेना। रजिस्ट्रेशन यानी कि अपना पासवर्ड क्रिएट करना। यहाँ पे बस आपको अपना प्रोग्राम कोड सिलेक्ट करना होगा, यहाँ पे नेम टाइप करना होगा, अपना इनरोलमेंट नंबर कैप्चा पुट करोगे, सबमिट करोगे तो आपके मोबाइल पे और ईमेल एड्रेस पे एक ओटीपी जाएगा, पासवर्ड क्रिएट करना होगा, उसके बाद से आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। और अगर आपका अकाउंट ऑलरेडी क्रिएटेड है, यहाँ पे आप लोग directly enrolment number password captcha put करोगे, लॉगिन करोगे तो लॉगिन हो जाएगा। लेकिन मुझे तो इतना पता है कि जितने भी स्टूडेंट हैं उनको पासवर्ड आप कहाँ से याद रहने वाला है, इतने सारे अकाउंट है, तो सिंपली आपको रीसेट करना होगा अपना पासवर्ड। अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है तो रीसेट पासवर्ड के ऊपर क्लिक करोगे एंड उसके बाद से आपको बस अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करना है, इनरोलमेंट नंबर सेलेक्ट करना है, सबमिट करोगे तो आपके पास फिर से एक ओटीपी जाएगा एंड उसके बाद से वो ओटीपी फिट कर, पुट करके उसके बाद से अपना पासवर्ड रीसेट कर सकते हो। ठीक है, तो अपना पासवर्ड रीसेट कर लेना, उसके बाद से यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर, पासवर्ड और कैप्चा पुट करना।
जैसे enrolment number, password and captcha put करोगे, लॉगिन करोगे तो इस तरीके से लॉगिन हो जाएगा एंड उसके बाद से यहाँ पे आपका डैशबोर्ड शो होने लगेगा ना। यहाँ पे आप लोग देखोगे तो डैशबोर्ड, प्रोफाइल, यहाँ पे आपका प्रोग्राम का नाम, री रजिस्ट्रेशन सर्विस, उसके बाद से नीचे में एक ऑप्शन दिखेगा माई सर्टिफिकेट, ठीक है, इसके ऊपर क्लिक करोगे, उसके बाद से ऑप्शन आएगा ऑल सर्टिफिकेट, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो आपका यहाँ पे Digital Degree शो होने लगेगा अगर आपने फी पेमेंट किया होगा तो। याद रखना ये सुविधा आपको तभी मिलेगा अगर आपने फी पेमेंट किया होगा, 36 कॉन्वोकेशन के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किया होगा, तभी आप लोग Digital Degree को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपका एनरोलमेंट नंबर, यहाँ पे आपका प्रोग्राम, यहाँ पे सेशन, उसके बाद से सर्टिफिकेट नंबर लिखा रहेगा और उसके बाद से यहाँ पे ऑप्शन रहेगा डाउनलोड। इसके ऊपर जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे आपका Original Digital Degree डाउनलोड हो जाएगा, जो कुछ इस प्रकार से होगा जो आप लोग के स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है। यहाँ पे सबसे पहले तो आपका डिग्री नंबर लिखा रहेगा, उसके बाद से आपका enrolment number, Indira Gandhi National Open University, this is to certify that आपका नाम यहाँ पे after having pass the prescribe course of study in June 2022 session, जिस सेशन में आपने कंप्लीट किया वो सेशन लिखा रहेगा। Examination is hereby awarded the degree of master of arts in English division first, यहाँ पे रजिस्ट्रार का साइन, वाइस चांसलर का साइन, यहाँ पे डेट न्यू दिल्ली, ठीक है। तो इस तरीके से आपका Digital Degree डाउनलोड हो जाएगा, जिसको आप सॉफ्ट कॉपी में रख सकते हो एंड इसको भी कहीं पे चाहो तो यूज कर सकते हो। हालांकि आपको जो हार्ड कॉपी में है डिग्री वो तो वन मंथ के अंदर में बाई पोस्ट आपके घर पे मिल ही जाएगा, लेकिन इंस्टेंटली आप लोग ये Digital Degree को डाउनलोड कर सकते हो Smarth Portal से। तो आप लोग को समझ में आ गया, सिंपल सा प्रोसेस है। करना क्या है, बस आपको Smarth Portal पे विजिट करना है, अपने enrolment number, program sorry enrolment number, password put करना है एंड उसके बाद से लॉगिन करोगे, यहाँ पे आप लोग को ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद से यहाँ पे माई सर्टिफिकेट में जाओगे, उसके बाद से ऑल सर्टिफिकेट के ऊपर क्लिक करोगे और यहाँ पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिख जाएगा, उसके ऊपर क्लिक करोगे और आप अपना Digital Degree को ऑन द स्पॉट डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन जैसे मैंने बताया सिर्फ वही स्टूडेंट डाउनलोड कर सकते हैं या वही स्टूडेंट के पास ये ऑप्शन दिखेगा जिन्होंने 36 कॉन्वोकेशन के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर दिया होगा उन्हीं को, ठीक है। बाकी अदर जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो ऐसा टेंशन की बात नहीं है, वन मंथ के बाद अपने रीजनल सेंटर पे विजिट करना या फिर नेक्स्ट फ्यू डेज में भी विजिट कर सकते हो। छः सौ रुपये का डिमांड ड्राफ्ट बनाना पड़ेगा in favour of IGNOU, payable at your regional centre city, and जाओगे तो आपको हाथों हाथ मिल जाएगा या कुछ दिनों के अंदर में मिल जाएगा। तो आप लोगों को समझ में आया। तो यही सब था इस वीडियो में IGNOU की तरफ से 36 कॉन्वोकेशन के लिए Digital Degree के लिए बता तो दिया गया था कि आ, मिलने वाला है, लेकिन कैसे मिलेगा, किस तरीके से डाउनलोड करना होगा उसके बारे में इन्फॉर्मेशन नहीं दिया गया था, जिसके बारे में मैं आप लोग को इस वीडियो में डिटेल इन्फॉर्मेशन दे रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप ah helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.